Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम Fundamentals Of Soil Science में जो हमारा टॉपिक चल रहा था characteristics and properties of soil orders, तो इस टॉपिक को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। ये जो soil orders हैं, आपने पिछले वीडियो में भी जाना था कि यहाँ हम इन्हें एक सेंटेंस के रूप में याद रखते हैं जो कि है ए वेगामी हाउस। यहाँ हर एक कैरेक्टर जो है वो कहीं ना कहीं एक अलग soil ऑर्डर के नाम को रिप्रेजेंट करता है, है ना। तो हमने पिछले वीडियो के अंदर वगामी के बारे में अच्छे से बात कर ली थी। वगामी से मेरा मतलब यह है कि हमने vertisol, V for vertisol, A for alfisol, Gelisol, Aridisol, Mollisol और साथ में Inceptisols, तो इन छह soil orders के बारे में पिछले वीडियो में बात कर ली थी। तो बारह में से छः कंप्लीट कर लिए हैं, तो फिर छः soil orders जो हैं उनके बारे में आज हमें बात करनी है। कौन से हैं वो छः बचे हुए ऑर्डर्स? तो हम देख रहे हैं ये हाउस और ए, जिसको मैंने सर्कल कर रखा है। ए हाउस को आज पढ़ना है हमें। ए हाउस को कैसे, मतलब ए का मतलब है Andisol, H for Histosol, Oxisol, Ultisol, Spodosol और एट द एंड Entisol, है ना। तो ये ऑर्डर्स भी जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में इनके अंदर से भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वन बाय वन करके अब इनके बारे में हम बात करने वाले हैं। इन केस अगर इस वीडियो से पहले का वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप उस वीडियो को ज़रूर पहले देख लीजिए, उसके बाद ये वीडियो आपके लिए समझना थोड़ा और ईजी हो जाएगा। ओके, तो चलिए अब हम बात करते हैं HISTOSOL के बारे में। अब ये HISTOSOL जो है वो एक ग्रीक वर्ड हिस्टो से लिया गया है, जिसमें हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू, है ना। हिस्टो के अंदर बारे में आपको पहले भी बताया था, एंडोपेडॉन एपिपेडॉन वाले जो वीडियोस थे उनमें हमने एपिपेडॉन के अंदर बात करी थी इसके बारे में। तो हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू, तो इसके अंदर हम देखते हैं कि this order represent the organic soil, organic soil को रिप्रेजेंट करता है, यानी इसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर क्या होगा, ज़्यादा होगा। ऑर्गेनिक मैटर किस क्या होता है आप जानते ही होंगे कि प्लांट्स और एनिमल के जो रेजिड्यू हैं, प्लांट्स और एनिमल का ही बचा कुछ मटेरियल जो है उसे हम जब वो डिकम्पोज होने लगता है तो उसे हम कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक मैटर के रूप में समझते हैं। तो यहाँ टिश्यू वर्ड से हमें इस तरफ याद रखना है कि भाई टिश्यू मतलब क्या, टिश्यू मतलब आपको मतलब टिश्यू मतलब आप जानते हैं कि ग्रुप ऑफ सेल्स, तो ग्रुप ऑफ सेल्स किसकी, प्लांट्स और एनिमल की, तो उससे रिलेट करके हम इसे याद रख सकते हैं कि ये organic soils को रिप्रेजेंट करता है। और सॉइल्स मिनरल या इनऑर्गेनिक, या दूसरी तरफ हम ऑर्गेनिक कैसे समझते हैं, ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो उसमें एक क्राइटेरिया होता है, आपको याद रखना ही है, याद होगा भी आपको कि ट्वेंटी परसेंट और मोर, कि अगर ऑर्गेनिक मैटर बीस परसेंट से ज़्यादा अवेलेबल है तभी उसे हम क्या कहेंगे, organic soil कहेंगे। अगर ऐसी कोई soil जिसमें पाँच परसेंट दस परसेंट ऑर्गेनिक मैटर अवेलेबल है तब उसे हम organic soil नहीं कहेंगे, उसे वो नॉर्मल जो अदर soil जिसे हम कह देते हैं मिनरल soil के रूप में जो कंसिडर की जाती हैं तो वैसे ही कहेंगे। लेकिन अगर ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा है तो उसे क्या कहना है, ऑर्गेनिक मैटर या organic soil कहना है। समझ आ गई बात, और याद भी रखनी है आपको कि हम देख रहे हैं the main process of their formation is accumulation of peat. ये बनती कैसे हैं? मेनली हम देखते हैं ये एक्यूमुलेशन ऑफ पीट से बनती है। पीट क्या है? पीट आपको पता होना चाहिए, पार्शियली हम देखते हैं डिकम्पोज्ड soil होती है। पार्शियली डिकम्पोज मतलब ढंग से पूरी तरह से इसका हम देखते हैं डिकम्पोजिशन जब नहीं हुआ होता है ऑर्गेनिक मैटर का soil में, तो उस कंडीशन में soil को हम देखते हैं पीट soil के रूप में समझते हैं। पीट soil और मक soil दो टर्म्स होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए। मक soil जो होती है उसमें ज़्यादा डिकम्पोज मटेरियल होता है, हाईली डिकम्पोज होता है मटेरियल, जबकि पीट soil में पार्शियली होता है। पार्शियली का मतलब ढंग से डिकम्पोज नहीं होता मटेरियल, तो उस कंडीशन में तो यहाँ हम देख रहे हैं ढंग से हम देख रहे हैं कि डिकम्पोजिशन ना हुआ हुआ हो, तब ऐसी कंडीशन क्यों डेवलप हो सकती हैं? And that happens when the organic matter, O M means organic matter, produced by native vegetation is more than its decomposition. Vegetation के रूप में जो भी हम टिश्यूज डेवलप हो रहे हैं, है ना, वो ज़्यादा डेवलप हो रहे हैं as compare to their decomposition, यानी डिकम्पोजिशन नहीं हो पा रहा है उनका किसी कंडीशंस की वजह से। जैसे कि मान लेते हैं अगर स्टैगनेंट वाटर है, पानी ज़्यादा भरा हुआ है उस कंडीशन के अंदर, तो ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी नहीं है, ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी नहीं है तो फिर वो जो मटेरियल है ढंग से डिकम्पोज नहीं हो पा रहा है, और मटेरियल डिकम्पोज नहीं हो पा रहा है पार्शियली या फिर पार्शियली ही डिकम्पोज रह गया है, तो उस कंडीशन में हम उसे पीट कंडीशंस कह रहे हैं। और पीट अगर ज़्यादा है तो उस कंडीशन में हम उसे organic soil कह देते हैं। अगर यही हम देख रहे हैं कि सॉइल्स के अंदर ज़्यादा ही डिकम्पोजिशन हो चुका हो, होने लगे, है ना, ज़्यादा डिकम्पोजिशन होने लगे, तो उसे हम मक soil के रूप में समझने लगेंगे। तो कहने का मतलब ये पीट soil, मक soil और साथ में एक बॉग soil भी टर्म यूज़ की जाती है। बॉग soil मेरे ख्याल से वाटर स्टैगनेंट कंडीशंस जो है उन्हीं के लिए टर्म यूज़ करी जाती है। तो बॉग soil, ये तीनों सॉइल्स ही वास्तव में HISTOSOL के अंदर आती हैं, यानी organic soils के रूप में याद रखी जाती हैं। ओके, मेरी कोशिश है आपको पीट soil और मक soil में फ़र्क समझ आया होगा, आप उसे याद ज़रूर रखें। अब हम देखते हैं कि हाँ, ये लाइन आपको समझ आई गई कि in the past these are termed as, इन्हें ही क्या कहा गया है, HISTOSOL की सॉइल्स को ही कहा गया है पीट soil, मक soil या बॉग soil. ओके, नेक्स्ट है OXISOL. OXISOL के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में कहा था कि बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि these are the most weathered soil order. सबसे ज़्यादा वीदरिंग अगर वीदर्ड किसी की हो रखी है soil orders में, सबसे ज़्यादा वीदर्ड कोई soil है, soil ऑर्डर है बारह में से, तो वो OXISOL ही है। ओके, ये एक फ्रेंच वर्ड ऑक्साइड से बनाया गया है, OXISOL फ्रेंच वर्ड है। ऑक्साइड का मतलब आप भी जानते हैं कि मेटल जब किसी ऑक्सीजन के साथ जुड़ लेता है तो उसे कहीं ना कहीं ऑक्साइड के रूप में हम समझते हैं। तो यहाँ मेटल के ऑक्साइड ज़्यादा होंगे। कौन सी मेटल के ऑक्साइड्स? तो फेरस और एल्यूमिनियम। ये लोग फिर आगे फेरस और एल्यूमिनियम। एल्फीसोल में भी हमने बात करी थी, जिन्हें हमने रेड soil के रूप में समझा था, तो वहाँ भी हमने कहा था सेस्क्यू ऑक्साइड्स वगैरह जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि कैल्शियम मैग्नीशियम वगैरह की तरह कैल्शियम मैग्नीशियम वाले बेसिक कैटायंस जो होते हैं वो लीच आउट हो जाते हैं। तो उसी तरह से सेम कंडीशन यहाँ पे भी बनती हैं, लेकिन यहाँ ज़्यादा वीदरिंग हो रखी है, उससे भी ज़्यादा कंपेयर टू हम देख रहे हैं वीदर्ड कोई soil ऑर्डर है तो वो है ऑक्सी soil, ठीक है। तो हम देखते हैं these are the highly weathered mineral soil of humid conditions, humid areas के अंदर डेवलप होती हैं, हैविंग पुअर फर्टिलिटी, इनकी फर्टिलिटी बहुत कम होती है, रेड soil से भी कम इनकी हम देखेंगे फर्टिलिटी होती है, या रेड soil के अलावा की जगह अगर मैं बोलूँ एल्फीसोल, तो एल्फीसोल से भी इनकी पुअर फर्टिलिटी होगी। पुअर क्यों होगी फर्टिलिटी? क्योंकि हाईली वीदर्ड है और मटेरियल बचा ही नहीं है काफ़ी, बस फेरस और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स ही बचे रह गए हैं ऐसा मान लीजिए। <clears throat> तो इसलिए हम समझते हैं कि ये पुअर फर्टिलिटी होती है। और फेरस और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड जब ज़्यादा होते हैं तो ऐसी सॉइल्स के अंदर फास्फोरस रिटेंशन ज़्यादा होता है। फास्फोरस जो होता है ना, फास्फोरस साइकिल जो होती है उसके अंदर कहीं ना कहीं फास्फोरस फेरस और एल्यूमिनियम के साथ फॉस्फेट वाले कंपाउंड बना लेता है, तो फेरस एल्यूमिनियम के साथ कंपाउंड बना के वो स्टेबल हो जाता है, तो इस वजह से वो प्लांट के लिए अवेलेबल नहीं रह पाता। तो हाईली फास्फोरस रिटेंशन अगर हम देख रहे हैं किसी soil के अंदर हमें याद रखना है तो वो ऑक्सीसोल के रूप में याद रखना है, ओके। और हम देख रखते हैं कि मल्टी न्यूट्रिएंट डिफिशिएंट soil कहते हैं हम इसे, क्योंकि most of the mostly weathered है, काफ़ी ज़्यादा वीदर्ड है, तो इसमें से ज़्यादातर जो हम देखते हैं कि आयंस होते हैं वो रीच आउट हो चुके होते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ मल्टी न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी है, काफ़ी सारे अलग अलग न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी है, और इसी वजह से हम देखते हैं नो कल्टीवेशन विदाउट फर्टिलाइजर्स, बिना फर्टिलाइजर के यहाँ हम कल्टीवेशन किसी क्रॉप का कर ही नहीं सकते, इस चीज़ को याद रखें। और हम देख रहे हैं डोमिनेंट मिनरल यहाँ भी वही है जैसा अल्फीसोल में था, जो कि है केओलिनाइट। और पास में इन्हीं सॉइल्स को क्या कहा गया है, लेटराइट soil या लेटोसोल कहा गया है। लेटराइट soil, लेटोसोल, ये अगले नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम soils of India इस तरह के टॉपिक पढ़ेंगे, तो soils of India के अंदर लेटराइट soil के बारे में अच्छे से बात करेंगे, तो उस दौरान भी हम कुछ इस तरह से ही बातें आपके सामने आएंगी। तो सारे टॉपिक एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं, याद रखे जा सकते हैं, है ना। तो इस तरह से हमने जाना हिस्टोसोल्स और ऑक्सीसोल के बारे में, ओके। आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं। तो चलिए कुछ और soil orders के बारे में बात करते हैं। तो उसमें आगे हम देख रहे हैं Ultisol. Ultisol जो है वो एक लैटिन वर्ड अल्टीमस से लिया गया है। अल्टीमस या जिसे आप आगे पढ़ेंगे तो अल्टीमेट से रिलेट किया गया है। अल्टीमेट का मतलब एक तरह से लास्ट की फाइनल प्रोडक्ट के रूप में। लास्ट का मतलब यहाँ ऐसे समझ सकते हैं कि काफ़ी वीदरिंग हो चुकी है इनमें। हाँ, इनकी प्रॉपर्टीज़ में आप पढ़ेंगे कि ये काफ़ी ज़्यादा वीदर्ड soil है। हमने जो पिछले पढ़ा ऑक्सीसोल, उससे तो कम वीदर्ड है, लेकिन फिर भी इसके अंदर हम देख रहे हैं ये भी हाईली वीदर्ड soil ऑर्डर है। तो हम कह रहे हैं ये second most weathered soil order है। इसे आप याद रखें, सेकंड मोस्ट क्यों, क्योंकि फर्स्ट वन वाज ऑक्सीसोल। तो हम देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा विदरिंग होने के बाद हम देख रहे हैं कि इस तरह का जो soil का ऑर्डर बन रहा है, और इसलिए शायद इसे लास्ट नाम दिया गया है। लास्ट मतलब काफ़ी ज़्यादा विदरिंग होने के बाद soil का इस तरह से देखा गया रूप, तो इसे Ultisol कहा गया, ठीक है। और हम देख रहे हैं the Ultisols are compared with the Alfisol. इसे हम Ultisol को Alfisool से कंपेयर करते हैं। हाँ, जब Alfisool पढ़ा था तब भी मैंने आपको कहा था कि Alfisool से ज़्यादा वीदर्ड कोई है तो वो Ultisol है।
और Ultisols से भी ज़्यादा है तो वो आपने जान लिया कौन, Oxisols है, है ना, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है चीज़ें। तो हम देख रहे हैं इससे कंपेयर करते हैं। अब यहाँ कंपेयर किया गया है बेस सैचुरेशन से, यहाँ लिखा गया है have low base saturation less than 35%, यानी Alfisols से इनके अंदर बेस सैचुरेशन कम होता है। Ultisols में कितना होता है अभी याद कर लीजिए, लेस देन 35% होता है, लो बेस सैचुरेशन होता है। तो क्या Alfisols में आप समझ सकते हैं क्या होगा, Alfisols में 35% से ज़्यादा होता है बेस सैचुरेशन, लेकिन यहाँ 35 से कम परसेंटेज होता है बेस सैचुरेशन का। ओके, तो Ultisols में 35% से कम बेस सैचुरेशन याद रखना है, ज़रूर याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है काफ़ी। और हम देख रहे हैं second most weathered soil order है, आपको मैंने बता ही दिया। ह्यूमिड कंडीशंस जो होती हैं वहाँ ऐसी तरह की सॉइल्स देखी जाती हैं। Acid forest, acid forest soils भी इन्हें कहा जाता है। तो वो अल्टी अल्टीमस जो हमने कहा है अल्टी सॉइल्स, इन्हें एसिड फॉरेस्ट सॉइल्स भी कहा जाता है, तो उसे भी आप याद रखें। और हम देख रहे हैं नेक्स्ट जो है वो है Spodosols. Spodosols जो है आ, थोड़ी देर पहले आपको लेटराइट soil के बारे में बता दिया मैंने, तो अब मैं अब पोडजोल पोडजोल soil के बारे में बताना चाह रहा हूँ इस Spodosols के नाम पे। Spodosols के नाम पे क्यों? क्योंकि हम देख रखते हैं in the past these are termed as podzols. Podzols इन्हें टर्म दी गई है, साथ में हाइड्रोमॉर्फिक सॉइल्स भी लिखा गया है। बट फोकस कर सकते हैं कि पोडजोल के ऊपर कि भाई पोडजोल्स आपने पिछले वीडियोस में हो सकता है जाना हो, नहीं जाना है तो कोई बात नहीं, अभी बता देता हूँ। पोडजोल सॉइल्स वो होती हैं जब हम देखते हैं फेरस और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड जो होते हैं वो कहीं ना कहीं वाटर के साथ नीचे वाले होरिजन्स में चले जाते हैं, तो ऊपर वाले होरिजन्स के अंदर फेरस और एल्यूमिनियम है नहीं, तो फेरस एल्यूमिनियम का ऑक्साइड नहीं है तो वो बेरंग सी हो जाएगी, ब्लीच सी हो जाएगी, है ना। तो ऐसी कंडीशन में बेरंग सी कंडीशन जिसको हम कह देते हैं ash like condition, ash like यानी राख जैसी कंडीशन, तो उसे हम कह देते हैं वुड ऐश वाली कंडीशन, है ना। तो इसका मतलब ये हो गया उस कंडीशन को हम पोडजोल कहते हैं। ओके, तो यहाँ पोडजोल का मतलब ग्रीक वर्ड है पोडजोल, हाँ, पोड स्पोडस, ग्रीक वर्ड है स्पोडस। स्पोडस का मतलब क्या होता है, वुड ऐश होता है। ओके, Spodosols में स्पोडस का मतलब वुड ऐश है, ये आपको समझ आ गई बात। अब हम देख रहे हैं ferrous and aluminium and even humus, humus भी साथ में accumulation in the B horizon. B horizon मतलब ऊपर से निकल के ये लोग नीचे आ जाते हैं, तो ऊपर वाली soil जो है वो बेरंग सी हो जाती है, तो इसे हम कहते हैं Spodosols. ओके, आ गई बात समझ में। और साथ में recognised by the bleached ash coloured E horizon. Bleached का मतलब समझ गए, बेरंग सा, बेरंग की जगह हम बोल दें ऐश लाइक मतलब राख जैसा, ई होरिजन देखा जाता है। एलुवियल होरिजन जिसमें से कुछ निकला है एलुवियल, और जिसमें आया है वो आइलुवियल, आइलुवियल होरिजन भी है जो कि रेडिश कलर का हो सकता है क्योंकि उसमें फेरस एल्यूमिनियम आ चुके हैं, ऊपर खाली सिलिका सिलिका बच गया तो उस वजह से शायद ये हम देख रहे हैं ऐश लाइक स्ट्रक्चर रह गया। ठीक है, तो उस चीज़ को भी याद रखें। क्लाइमेट हम देखते हैं ये कूल्ड एंड ह्यूमिड क्लाइमेट्स में देखे जाता है, वो हॉट एंड ह्यूमिड में था Ultisols, ये कूल एंड ह्यूमिड रीजन्स में होता है। एसिडिक होता है। जब भी फेरस एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स का नाम आप देखते हैं तो जनरली हम ये याद रखते हैं कि सॉइल्स जो होती हैं एसिडिक होती हैं, क्योंकि ऐसी सॉइल्स के अंदर कैल्शियम मैग्नीशियम जैसे बेसिक कैटायंस रीच आउट हो चुके होते हैं, तो इसलिए हम इन्हें एसिडिक कंडीशंस मानते हैं।
लास्ट जो soil ऑर्डर बचता है वो होता है ANDISOL. इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन जो है वो ये है कि first recognised in the Japan, Japan के अंदर पहली बार रिकॉग्नाइज की गई थी। और ये बात याद रखनी है कि ये किसके ऊपर डेवलप होती हैं, on volcanic ash deposits. Volcanic ash deposits के ऊपर ये डेवलप होती हैं ANDISOL. तो हो सकता है आपको याद हो कि मेलोनिक एपिपेडॉन जो था, मेलोनिक एपिपेडॉन के अंदर भी आपने हमने ये समझा था कि वहाँ भी एंडिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो एंडिक प्रॉपर्टीज़ का मतलब आपको याद होना चाहिए कि <clears throat> वॉल्केनिक ऐश लाइक प्रॉपर्टीज़ हों। ओके, वॉल्केनिक ऐश समझते ही हैं आप, वॉल्केनो से निकली हुई ऐश कहीं ना कहीं समझ सकते हैं। तो उस डिपॉजिट्स पे डेवलप होता है ANDISOL. ओके, साथ में recently added soil order के रूप में भी याद रखना है। दो soil orders बताए हैं मैंने ऐसे आपको, एक गेली सोल और साथ में ANDISOL जो रिसेंटली एडेड के रूप में पढ़े जाते हैं, याद रखे जाते हैं। ओके, साथ में इन्हें जापानीज़ Black soil के रूप में भी समझा जाता है ANDISOL को। तो जापानीज़ Black soil जो है वो कौन सी है, वर्टिसोल नहीं, ANDISOL है। ओके, तो इस तरह से हमने कुछ जान ली बातें soil orders के बारे में। और अगर इस वीडियो से पहले का वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उसे ज़रूर देखिएगा। साथ ही मैं आपसे कहना चाहूँगा कि इसमें वीडियो में मैंने आपको जो कुछ एक्सप्लेन किया है उसकी पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। और साथ में अगले वीडियो के अंदर हम soils of India के बारे में बात करने वाले हैं। इंडिया में आठ तरह की मेजर सॉइल्स जो हम पढ़ने वाले हैं उसके अंदर हम अच्छे से उसके बारे में भी जानेंगे। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें और साथ में अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ इसे ज़रूर शेयर करें, क्योंकि इस वीडियो को लाइक करने से इस चैनल को तो सपोर्ट मिलेगा ही, साथ में यूट्यूब जो है इस चैनल के और भी वीडियोस आपको रिकमेंड करता रहेगा, तो आप इस चैनल से और अच्छे से जुड़ सकते हैं। तो इसी तरह के वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिएगा agricultural studies से।